नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। हाँ जी, क्या हाल चाल? बढ़िया, चंगा, खुश हो, मस्त हो, खुशियाँ आपके घर में आए, धन बरसे, आपका परिवार सुखी रहे, आप स्वस्थ रहें, आप मुस्कुराते रहें, आपके दिल की हर मनोकामना पूर्ण हो, आप सोचें बाद में और चीज़ पहले पूरी हो जाए। मेरा बहुत सारा प्यार और आशीर्वाद, यूं ही रहिए मुस्कुराते हुए और मेरे परिवार का हिस्सा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, LIKE कीजिए, शेयर कीजिए, लेकिन अगर आपको मेरी बातें समझ में आती है तो टिकटॉक पर भी ज़रूर जाइए, क्योंकि आपके लिए तीस तीस सेकंड के बहुत अच्छे उपाय मैंने उसमें डाले हैं। टिकटॉक देखिए, इंस्टाग्राम देखिए, डॉक्टर वाई राखी देखिए, डॉक्टर वाई राखी ऑफिशियल मेरा आपको टिकटॉक पर मिलेगा और मेरा फेसबुक पेज भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको तमाम तरह की जानकारी मिलती रहे। आज मैं आपके लिए बहुत कमाल का एक ऐसा प्रोडक्ट लेकर आई हूँ जिसके बारे में आप हमेशा सुनते हैं, पर आपके मन में बहुत सारे सवाल हैं और उन सवालों का जवाब कभी आपको किसी ने नहीं दिया। मैं दूंगी ना, आप क्यों घबराते हैं? मेरे हाथ में इस वक्त आप एक बड़ा सा पेज देख रहे हैं। ये पेज जिस पे मैं लिखना चाहती हूँ बड़ा बड़ा I love you all my YouTube subscribers, और आप खुश रहें। मैं दिल से इस पे ये लिखना चाहती हूँ। जी हाँ, ये है Bhojpatra. इसके बारे में आपने बहुत सुना होगा। ये देखने में बहुत पवित्र और बिल्कुल कागज़ की तरह होता है। इस वीडियो को टिल एंड तक देखिएगा, क्योंकि मैं आज आपको इस Bhojpatra से ऐसे चमत्कारी उपाय बताऊंगी जो भले ही आप अभी टिकटॉक पर भी देख सकते हैं इस वीडियो को, भले ही अभी आप लॉकडाउन में ना कर सकें, लेकिन लॉकडाउन के बाद इन उपायों को कर सकते हैं। और आप में से हो सकता है बहुत सारे लोगों के घर Bhojpatra हो, और अगर आपको ये Bhojpatra चाहिए तो ये Bhojpatra नॉर्मल Bhojpatra है जो पूजा की दुकान से लाए और आपको दिखा दिया, लेकिन हमारे पास, मेरे पास खासकर आपको अभिमंत्रित Bhojpatra मिलता है और अभिमंत्रित Bhojpatra पर किया हुआ काम सौ गुना ज़्यादा काम आता है। तो ज़रूर मंगाइएगा अगर आपको मुझसे Bhojpatra चाहिए। मैं आपको पोस्ट से भेजूंगी, क्योंकि कोरियर सर्विस तो लॉकडाउन की वजह से अभी बंद है और हो सकता है जब तक ये वीडियो आपको मिले तब तक भी लॉकडाउन कंटिन्यू चले। और आपसे सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और छोटे-छोटे उपाय कर कर इसे और भी खूबसूरत बना सकते हैं। चलिए जानते हैं Bhojpatra के खास और चमत्कारी उपाय। ये छोटा सा कागज़ जो कभी किसी को हार्म नहीं कर रहा, ये हम गाय को भी खिला सकते हैं, ये हम मछलियों को भी खिला सकते हैं, इससे उन्हें भी कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ये पेड़ की एक छाल है और पेड़ के पत्ते तो गाय खाती ही है और मछलियाँ समुद्र और नदी के अंदर के पत्तों को खाती हैं, तो इससे कभी किसी जानवर को नुकसान भी नहीं पहुँचता है और हमारा बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। इनफैक्ट उनकी इससे भूख ही मिटती है। Bhojpatra पर श्री राम जय जय राम लिखकर हनुमान जी के चरणों पर अगर मंगलवार वाले दिन ग्यारह मंगलवार आप रखाएं, इतने बड़े Bhojpatra पे नहीं, इसके हम चार टुकड़े कर सकते हैं। इसको हम ऐसे मोड़ेंगे, हम इसको ऐसे मोड़ेंगे, क्योंकि जितना बड़ा Bhojpatra होगा उतना महंगा होगा, और हम छोटा Bhojpatra लेंगे। हम इतना सा भी टुकड़ा अगर ले लेंगे और उस पर श्री राम लिखकर हनुमान जी के चरणों में रखकर मत आइएगा, हनुमान जी के गदा भाला जो उन्होंने पकड़ा हुआ, एक तरफ संजीवनी बूटी जो पकड़ी है उसके पास रखकर आइएगा, या उनके हृदय पर चिपका कर आइएगा, क्योंकि आप पुरुष हैं तो ये काम आप कर सकते हैं, महिलाएं तो हनुमान जी को छू नहीं सकती, तो आपकी हर इच्छा पूर्ण होगी। कभी ना कोई काम बिना इच्छा के भी कर लेने चाहिए। अब आप मेरी एक वीडियो देख चुके होंगे या देखने वाले होंगे जिसके अंदर मैं आपको बताने वाली हूँ कि लॉकडाउन के बाद हम क्या करेंगे। यकीन मानिए आपको बड़ा सुख मिलेगा। यकीन मानिए कुछ काम कभी यूं ही कर देने चाहिए बिना किसी मन्नत के, तो बड़ा सुख की प्राप्ति होती है। हमेशा Bhojpatra पर जो लिखना है या तो वो इंडेक्स फिंगर से लिखिए, वो लिखने में साफ नहीं होगा पर आप जो लिखना चाहते हैं वो लिखा जाएगा, या फिर अनार की कलम आपको किसी भी पूजा की दुकान पर मिलती है, नहीं तो अभिमंत्रित अनार की कलम आपको मेरे पास मिल जाएगी, उसी से लिखिए। और एक बार इस्तेमाल करी हुई अनार की कलम को हम दोबारा इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये भी याद रखिएगा। शुक्रवार को Bhojpatra पर श्री लिखकर लक्ष्मी और विष्णु के समक्ष रख दें और उसके बाद पत्नी पूजा कर कर उसकी उसमें हल्दी कुमकुम लगाकर उसे मोड़ कर उस पर मोली बांधकर अगर अपने पति के पर्स में रख दे तो धन कभी घर से बाहर नहीं जाता। रक्त चंदन का इस्तेमाल अगर आप करें इस पर श्री लिखने के लिए तो इसका लाभ आपको कई गुना ज़्यादा होगा। अगर रक्त चंदन आपको ना मिले तो मात्र स्केच पेन से या नॉर्मल रोली से भी आप लिख सकते हैं। Bhojpatra घर के पूजा स्थान में हमेशा होना चाहिए, चाहे आप उसका इस्तेमाल करें या ना करें, क्योंकि ये एक सूचना है और वो भी शुभ शुभ सूचक है। ये शुभ मतलब शुभता का सूचक है। इसका घर में होना मतलब शुभ समाचार मिलना। रामायण और महाभारत से एक बात सीखी मैंने। रामायण जहां पिता से बिना कोई वाद विवाद करे अपनों के लिए त्याग कर दिया तो रामायण बन गई, और जहां पर अपने हक के लिए लड़ाई करी, अपना हक मांगा और वहां पर थोड़ी सी बहसबाजी कर ली और अपने हक के लिए खड़े हो गए तो वो महाभारत बन गई। उस युग से ऐसा ही चला आ रहा है। घर वालों की सारी बातें मान लो तो आप राम हो, और अगर घर वालों की सारी बातें आप ना मानो तो आप पांडव हो। अब ये तो ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है दोस्त की लड़ाई हमारी हमेशा अपनों से ही होती है, प्यार हमें बाहर वालों से मिल जाता है, पर कोई काम बिना लड़े भी हो सकते हैं। राम बनकर चौदह साल का वनवास लेने की भी ज़रूरत नहीं है और पांडव बनकर अपने परिवार के अगेंस्ट खड़े होने की भी ज़रूरत नहीं है। बीच का एक रास्ता निकालने की कोशिश ज़रूर करें आप। Bhojpatra पर ऐसे व्यक्ति का नाम लिखकर जो आपसे नाराज है, शनिवार वाले दिन अगर आप उसे अपने घर के पलंग के नीचे दबा दें, और लिखना आपको लाल रंग के पेन से है अगर आप उसे अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहते हैं, और उसे पलंग के नीचे किसी की मदद से पलंग उठाना होगा और उसका जो पाया होता है उसके नीचे दबा दें, वो व्यक्ति आपको ज़्यादा मिस करेगा। वो आपका पति भी हो सकता है, अगर हो सकता है आपके संबंध खराब हो गए हों और वो अब आपको पहले जैसा प्यार ना करते हों तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, आप भी उन्हें प्यार करती हैं तो ही इस उपाय को करिएगा। सिर्फ उन्हें नीचा दिखाना चाहती हैं या आपको सिर्फ शक है कि उनका किसी से चक्कर है और इस बात का आपके पास कोई सबूत नहीं है, सिर्फ शक की नज़रों में अगर आप ऐसा कोई भी उपाय करेंगी तो आपके पति सौ कोस दूर आपसे चले जाएंगे।
Bhojpatra पर ऐसे व्यक्ति का नाम लिखें जिससे आपने पैसे लेने हैं और लिखें काले रंग से और इसे कपूर के ऊपर रखकर जला दें और लगातार ऐसा आप 11 शुक्रवार करिए, वो व्यक्ति घर चलकर पैसे देने आएगा, लेकिन पैसों का तकाजा भी करते रहें आप। आपको एक बात सदैव याद रखनी है कि Bhojpatra बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है और बहुत आसानी से जो है बाज़ार में मिलती है। अब आपके पति से आपका तलाक होने वाला है या आपका ब्रेकअप हो गया है, लेकिन आप उस व्यक्ति के बिना रह नहीं सकते, तो ऐसे Bhojpatra को कैंची से थोड़ा सा काट लीजिए या एक थोड़ा सा इसका ऐसे, इसे कैंची से काटने की ज़रूरत नहीं। देखिए ये ये मैं आपके सामने कर रही हूँ ऐसे, तो भी ये फट रहा है, ठीक है। इतना सा टुकड़ा आपने ले लिया, इतना सा, और इसके ऊपर उस व्यक्ति का नाम लिख लिया जिसे आप प्यार करते हैं और वापस लाना चाहते हैं, और इस कागज़ को मोड़कर एक बड़े से आटे की रोली बनाकर उसके अंदर रख दिया और 11 दिन तक ऐसे ही छोटे-छोटे पेज पे नाम लिखकर उस गाय को खिला, किसी भी गाय को खिलाते रहिए। गाय जैसे जैसे ये Bhojpatra खाएगी, इससे गाय को कोई नुकसान नहीं होगा। आप चाहें तो नेट पर भी पढ़ लें, कहीं आप लोग कहें कि अपने भले के लिए आप गाय को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो गाय को कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि गाय पत्ते खाती है और Bhojpatra इस काइंड ऑफ पेड़ का ही छाल है। तो वो व्यक्ति जल्द लौटकर आपकी ज़िंदगी में वापस आएगा, लेकिन जब आए तो उससे माफ़ी मांगिए, उसके साथ रिश्तों को मधुर कीजिए और बढ़िया कीजिए, उसे ताने मत दीजिए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आपके साथ जुड़ी हूं। खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, अपना और अपनों का खास ध्यान रखिएगा। ज़िंदगी में किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो परमपिता परमात्मा को याद करिए, उसके घर में देर है पर अंधेर नहीं। कर्म अच्छे कीजिए। बार बार बता रही हूँ कि इस वर्ष 2020 में शनि 30 साल बाद अपने घर लौटे हैं, अभी भी ज़िंदगी आगे उथल पुथल ही करेंगे। 21 तारीख को, 21 जून को ग्रहण पड़ने वाला है। ये ग्रहण आने से पहले भी और जाने के बाद भी बहुत कुछ करने वाला है। आने वाले टाइम पर विश्व युद्ध की स्थितियां जो है वो खड़ी होती हुई दिखाई दे रही है। युद्ध की भी स्थितियां होंगी, हम कई अपने अच्छे फौजी नेताओं को भी खो देंगे, हाँ फौजी लोगों को भी खो देंगे, कुछ नेताओं को भी आघात हो सकता है, कुछ अभिनेताओं को भी आघात हो सकता है, और कुछ ऐसी दुखद खबरें हमारे सामने आएंगी जो हमारे दिल को आघात पहुँचा देंगी, जिससे हमारी ज़िंदगी में बहुत तकलीफ होगी। बीमारी तो जो आ गई सो आ गई, आगे आपको और बीमारियों का भी सामना करना पड़ेगा, लेकिन उससे ज़्यादा तकलीफ हमें ये गृह युद्ध, विश्व युद्ध, हिंदू मुस्लिम के झगड़े, इन सब का जो आगे की स्थितियां हैं वो अच्छी नहीं हैं। तो अगर हम समय समय पे अपने कर्मों को अच्छा करें, गायत्री मंत्र का जाप करें, माता पिता की सेवा करें, परमपिता परमात्मा से अपनी गलतियों की माफ़ी मांगें, तो अभी भी बहुत कुछ सही हो सकता है। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।